नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से Quality Education पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, सीईटी के अंतर्गत अपने इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो चल रहे हैं और उसमें आज अपन जिस टॉपिक के ऊपर चर्चा करेंगे, राजस्थान इकोनॉमिक्स का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेरोजगारी, आपके सिलेबस के अंदर लिखा हुआ है। वीडियो के अंदर यही टॉपिक एज इट इज लिखा हुआ था, बेरोजगारी एवं दरिद्रता। यहाँ पे लिखा हुआ है केवल बेरोजगारी। बेरोजगारी होती क्या है? बेसिकली सीधा से इसका शाब्दिक अर्थ यह है कि किसी व्यक्ति को अगर उसकी क्षमता के अकॉर्डिंग कार्य नहीं मिलता है तो वो बेरोजगारी के अंतर्गत आता है। जैसे कि मान लो कि आपने पढ़ाई की है भाई, यूजी या फिर पीजी कर रखी है, आपने एमए कर रखी है और आपको जो काम है वो मिल रखा है आठ हज़ार का, पाँच हज़ार का, छः हज़ार का, यानी कि आपकी क्षमता के अकॉर्डिंग अगर आपको काम नहीं मिल रहा है, आपने काम कर रखा है सीए का और आप बस चला रहे हैं, तो इसका मतलब आपके अकॉर्डिंग काम नहीं मिल रखा है। इस प्रकार का कार्य जिसके अंदर आपकी क्षमता जो है उससे कम कार्य जो है वो आपको या फिर मजदूरी जो है वो पैसे जो है वो प्राप्ति होती है, तो उसको बेसिकली बेरोजगारी के अंतर्गत काउंट किया जाता है। बेरोजगारी से पहले राजस्थान के अंदर आर्थिक समीक्षा से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं, उनके ऊपर अपन चर्चा करेंगे कि हाँ, आर्थिक समीक्षा के अकॉर्डिंग ये ये जो है वो क्राइटेरिया होते हैं किसी भी क्षेत्र के अंदर बेरोजगारी के। और उसके बाद में अपन विशेष रूप से बेरोजगारी के ऊपर चर्चा करेंगे कि कौन कौन से जो है वह आपके बेरोजगारी के लिए आंकड़े होते हैं जो अपने पढ़ने होते हैं। और लास्ट में अपन बात करेंगे कि कौन कौन से ऐसे सूचकांक है जिसके माध्यम से सरकारों को पता चलता है कि किस क्षेत्र के अंदर कितनी बेरोजगारी है। आर्थिक अपने जो जनगणना 2011 है उसके आधार पर जो है वह कार्यशील जनसंख्या कितनी क्या है उसके ऊपर अपन शुरुआती रूप से चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे चैप्टर में। ये अपना चैप्टर रहेगा बेरोजगारी, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो उससे पहले अपन बात कर लेते हैं आपके सीईटी जो आपके समान पात्रता परीक्षा है टेन प्लस टू, उसके लिए अपनी टेस्ट सीरीज चल रही है Quality Education के ऊपर, जो कि विशेष रूप से पंद्रह टेस्ट अपने को उपलब्ध करवा रहे हैं, जिसके अंदर दस जो है वो टॉपिक वाइज और पाँच जो है वो आपके फुल फुल लेंथ इसमें टेस्ट मिलने वाले हैं। पहला टेस्ट जो है वो आपके सभी के लिए फ्री है, आप इस टेस्ट को आराम से दे सकते हैं। Quality Education जो है वो आपके गूगल पे के ऊपर जो गूगल प्ले जो है उसके ऊपर जाके आपको Quality Education ऐप डाउनलोड करना है, वहाँ पर ये जो है वो टेस्ट आपको मिल जाएगा, फ्री के अंदर मिल जाएगा। ये अपना टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे भी आप जुड़ सकते हैं और किसी भी प्रकार की कोई जानकारी के लिए इन नंबरों के ऊपर आप कॉल कर कर लेना, यहाँ से आपको सामान्य जानकारी मिल जाएगी इस टेस्ट सीरीज के बारे में, और अगर आपको अच्छे से जानना है तो। और एक सौ निन्यानवे रुपये के अंदर ये वर्तमान में टेस्ट सीरीज चल रही है, जो कि तीन सौ निन्यानवे की हुआ करती थी, अभी ऑफर प्राइस है, तो जल्दी से जल्दी जो है वो आपको इसको खरीद लेना है और अच्छे से इसको देख लेना है। देखिए एक और अपनी किताब आ रही है सीनियर सेकेंडरी लेवल की, जो कि आपके वही टेन प्लस टू के लिए है, सीईटी के लिए, जिसके अंदर अपने को ग्यारह जो है वो प्रैक्टिस टेस्ट पेपर उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। बहुत ही अच्छे से ये किताब है, जिसके पीछे जो है वो आपके ओएमआर सीट भी उपलब्ध है। तो उस ओएमआर सीट के माध्यम से जो है वो आप घर पर ही जो है वो एक प्रकार से ऑफलाइन की फीलिंग ले सकते हैं। तो ये टेस्ट आप किताब जो है वो ला सकते हैं, ये टेस्ट सीरीज जो है वो भी आप खरीद सकते हैं, यहाँ से आप टेस्ट दे सकते हैं। अपना टॉपिक क्या है? बेरोजगारी। बेरोजगारी के अंदर जो है वो अपन दो विशेष रूप से चीजें पढ़ने वाले हैं। पहले अपन पढ़ेंगे राज्य की अर्थव्यवस्था का वृहद परिदृश्य।
यानी कि ये आपके बेसिकली जो अपनी जनगणना हुई थी 2011 की, उसके आधार पर और जो आर्थिक समीक्षा आती है उन दोनों को मिलाकर जो है वो एक चीज़ निकल कर आती है कि बड़े बड़े स्तर के ऊपर अगर देखने को मिले तो राजस्थान के अंदर एक प्रकार से आर्थिक परिदृश्य यानी कि इकोनॉमिक्स जो वर्तमान में इकोनॉमी वाली जो क्राइटेरिया है, जो स्थिति है वर्तमान में आर्थिक स्थिति राजस्थान की, वो कैसी क्या है, जो सामान्य रूप से आपको रोजगार और बेरोजगार के बारे में जानकारी देता है। देखिए, सबसे पहली चीज आती है श्रम शक्ति। किसी भी देश के अंदर या फिर अपन बात करें विशेष रूप से भारत की या फिर राजस्थान की, अपने यहाँ पर बात राजस्थान की करते हैं। राजस्थान के अंदर श्रम शक्ति का मतलब है कि 15 साल से लेकर 60 साल के बीच के जो लोग हैं वो किसमें आते हैं, आपके श्रम शक्ति के अंदर आते हैं। श्रम शक्ति का मतलब ऐसा एक प्रकार से वर्ग जो कि 15 से लेकर 60 साल के बीच में आता है, उन सभी को किसमें जोड़ा जा सकता है, श्रम शक्ति के अंदर जोड़ा जा सकता है, क्योंकि ये सारे के सारे लोग पैसे कमाने के लायक होते हैं, यानी कि इनके लिए ही अपन रोजगार या बेरोजगार कह सकते हैं। 15 से नीचे वाले बच्चे हैं और 60 से ऊपर वाले बूढ़े हैं, तो ऐसी कंडीशन में 15 से 60 वाले किसमें आएंगे, श्रम शक्ति के अंतर्गत आते हैं। जब अपन राजस्थान की अगर अपन बात करें तो राजस्थान के अंदर W P R, W P R बोले तो वर्क पार्टिसिपेशन रेट, यानी कि वर्क पार्टिसिपेशन रेट यानी कि काम के अंदर कितने सारे जो है वो योगदान दे रहे हैं उसकी दर क्या है, तो इसके हिसाब से जो है वो डब्ल्यू पी आर निकलता है। और राजस्थान के अंदर जो है वो कार्यशील जनसंख्या कितनी है, तो तैंतालीस दशमलव छह प्रतिशत है, यानी कि राजस्थान की जो कुल जनसंख्या है छह पिचासी अड़तालीस चार सौ सैंतीस दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के हिसाब से, उस छह पिचासी अड़तालीस चार सौ सैंतीस में से तैंतालीस दशमलव छह प्रतिशत जो है वह आपके राजस्थान की ऐसी जनसंख्या है जो कि पंद्रह से साठ के बीच में आती है, या फिर जो कि कार्यशील जनसंख्या है जो कि काम करने के लायक है, ये आपके यहाँ पर निकल कर आता है एक आंकड़ा, यानी कि छह पिचासी अड़तालीस चार सौ सैंतीस में से लगभग दो सौ निन्यानवे लाख व्यक्ति ऐसे आते हैं। जबकि भारत की अगर अपन बात करें इस चीज की कार्यशील जनसंख्या की, तो वह उनचालीस दशमलव आठ आठ प्रतिशत ही आती है, यानी कि यहां से एक चीज पता चलती है कि राजस्थान के अंदर कार्यशील जनसंख्या ज्यादा है भारत की तुलना में। ये आप यहां से एक सामान्य जानकारी ध्यान रख सकते हैं। ये आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है राजस्थान की कार्यशील जनसंख्या कितने प्रतिशत है। अगली चीज आती है राज्य के अंदर सर्वाधिक कार्यशील जनसंख्या जो है वो कौन से जिले की है, तो एक नंबर पर तो आता है आपका प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ की कुल जनसंख्या का पचपन दशमलव पांच प्रतिशत कैसी है, कार्यशील है। और दूसरे नंबर पर आता है आपका चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ की जो है वो टोटल जनसंख्या का इक्यावन दशमलव नौ प्रतिशत कैसी है आपके कार्यशील जनसंख्या, यानी कि राजस्थान का ऑल ओवर कार्यशील जनसंख्या कुल जनसंख्या का तैंतालीस दशमलव छह है। वहीं सर्वाधिक कार्यशील जनसंख्या प्रतापगढ़ में निवास करती है, दूसरे नंबर पर चित्तौड़गढ़ में निवास करती है। जब बात आती है कि राजस्थान के अंदर न्यूनतम कार्यशील जनसंख्या कहाँ की है, तो सबसे कम कार्यशील जनसंख्या है जयपुर की, और दूसरे नंबर पर आता है आपका सीकर। जयपुर की कुल जनसंख्या का सैंतीस दशमलव दो प्रतिशत जो है वह कार्यशील है केवल, और सीकर का जो है वो आपके सैंतीस दशमलव छह प्रतिशत कार्यशील है केवल, यानी कि सबसे कम के अंदर जयपुर और फिर आपके सीकर आता है।
जब राजस्थान की कुल ग्रामीण जनसंख्या, जो कि राजस्थान की कुल जनसंख्या छह पिचासी अड़तालीस चार सौ सैंतीस का पिचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत जो है वो क्या है आपके ग्रामीण जनसंख्या होती है, और इस पिचहत्तर दशमलव एक प्रतिशत को अगर सौ माना जाए तो इसमें से सैंतालीस दशमलव तीन प्रतिशत किसमें आती है, कार्यशील जनसंख्या के अंदर आती है राजस्थान के ग्रामीण क्षेत्र में। यानी कि राजस्थान के ग्रामीण क्षेत्र की सौ प्रतिशत अगर जनसंख्या है तो उसमें से सैंतालीस पॉइंट तीन प्रतिशत काम के अंदर जो है वो आपके जुड़ी हुई है या फिर कार्यशील है। जबकि अगर अपन बात करें राजस्थान के शहरी क्षेत्र के अंदर कार्यशील जनसंख्या की, तो यहाँ पर जो है वो बत्तीस दशमलव तीन प्रतिशत आता है। यानी कि शहर के अगर सौ लोग लेते हैं तो उसमें से बत्तीस पॉइंट तीन जो है वो लोग कार्यशील के अंतर्गत आते हैं। यानी कि शहरी क्षेत्र के अंदर जो है वो बेरोजगार ज्यादा है ग्रामीण क्षेत्र की तुलना में। यहाँ से एक आंकड़ा निकल कर आता है जो आपके सामने सीधी सी आ जाती है कि कार्यशील जनसंख्या ऑल ओवर राजस्थान की कितनी है, तैंतालीस पॉइंट छह है। सर्वाधिक कहाँ की है, प्रतापगढ़, फिर चित्तौड़गढ़। न्यूनतम कहाँ की है, जयपुर, फिर सीकर। जब अपन बात करें ग्रामीण क्षेत्र की कितनी है राजस्थान की, तो आपके सैंतालीस पॉइंट तीन प्रतिशत है। शहरी क्षेत्र की कितनी है, बत्तीस पॉइंट तीन प्रतिशत है। जब अपन बात करते हैं राजस्थान के सारे के सारे पुरुषों को एक जगह पर शामिल कर ले, यानी कि सौ अगर मान लो राजस्थान के अंदर पुरुष है तो उसमें से इक्यावन पॉइंट पांच प्रतिशत जो पुरुष है वह आपके किस प्रकार के हैं, कार्यशील जनसंख्या के अंतर्गत आते हैं। और वहीं अगर अपन बात करें राजस्थान की महिलाएं, सारी की सारी महिलाओं को अगर अपन ले लेते हैं, सौ प्रतिशत अगर महिलाएं लेते हैं तो उसमें से पैंतीस पॉइंट एक प्रतिशत महिलाएं जो है वो कार्यशील में आती है। तो यहाँ से भी आपको एक चीज देखने को मिलती है कि राजस्थान में पुरुषों के अंदर जो है वो कार्यशील जनसंख्या ज्यादा है, महिलाओं में कम है, जिसका मुख्य कारण यही है कि महिलाएं जो है उनको घरेलू कार्यों के अंदर ही संलिप्त रखा जाता है, बाहर के काम करने नहीं दिया जाता है। यही कारण है कि वर्किंग एज पॉपुलेशन जो है या फिर जो आपके कार्यशील जनसंख्या है उसके अंतर्गत यह नहीं आती है। अगला पॉइंट आता है आपका यहाँ से, वह आता है बेरोजगारी, जो अपने अनएम्प्लॉयमेंट के रूप में जाना जाता है। देखो बेरोजगारी की साधारण अगर आप लैंग्वेज लिखना चाहो तो जब तो यही है कि रोजगार नहीं होना ही बेरोजगारी है। अब वो अलग अलग टाइप हो जाती है कि किसी को खुद की क्षमता के हिसाब से नहीं मिल रहा है, किसी के अगर मौसम के हिसाब से बेरोजगारी आ रही है। अपने को उस चीज़ पे नहीं जाना है क्योंकि वो आ जाता है इंडिया इकोनॉमिक्स का पार्ट, या फिर वहां से जो है वो बेरोजगारी वाला जो पॉइंट है ये अपने को नहीं पूछा जाएगा कि बेसिकली ये वाली बेरोजगारी कौन सी है, वो कौन सी है, वो कौन सी है, क्योंकि राजस्थान के आर्थिक जो आपके राजस्थान के इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन है उसके अंदर लिखा हुआ है बेरोजगारी। तो राजस्थान के संदर्भ के अंदर क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है बेरोजगारी से जुड़े हुए हैं, उन्हीं के ऊपर अपन चर्चा करेंगे। क्योंकि इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना कम है, कुछ ऐसे टॉपिक है जिनकी संभावना बहुत कम है कि क्वेश्चन वहां से आएगा, लेकिन फिर भी आप जो है वो आपकी संतुष्टि के लिए पढ़ सकते हैं। बेरोजगारी के लिए राजस्थान के अंदर दो प्रमुख चीजें होती है जहां से बेरोजगारी निकाली जाती है। पहला तो आता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसको एच या फिर मानव विकास सूचकांक कहा जाता है। और दूसरा जो आता है वह आता है आपके CMIE यानी कि centre for monitoring Indian economy, इसके द्वारा रोजगार और बेरोजगारी की स्थिति की एक रिपोर्ट जारी की जाती है इसके ऊपर। यानी कि इन दो चीजों से आप राजस्थान के अंदर बेरोजगारी जो है उसका मापन कर सकते हैं या फिर बेरोजगारी जो है उसका पता लगाया जा सकता है। एक तो कि किसी देश के अंदर या किसी राज्य के अंदर मानव का विकास कितना क्या हो रहा है, तो उसके लिए मानव विकास सूचकांक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आता है, उसके ऊपर आप देख सकते हैं। या फिर दूसरा जो है वह सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियंस जो आपके इकोनॉमिक्स है उसके लिए जो है वह आपके उसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की जाती है बेरोजगारी के ऊपर, उसके द्वारा आप पता कर सकते हैं। पहले अपन बात करेंगे मानव विकास सूचकांक जो है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, इसके अंदर तीन प्रमुख जो है वो मूल्य दिए हुए होते हैं। एक मूल्य जो होता है वो साक्षरता यानी कि शिक्षा से जुड़ा हुआ रहता है कि किसी भी क्षेत्र के अंदर शिक्षा कितनी क्या है उसके आधार पर जो है वो मानव विकास सूचकांक जारी किया जाता है। दूसरा आता है कि वहां पर पैसे कितने हैं, पैसे की बात हो जाती है सीधी की सीधी प्रति व्यक्ति आय से कि उस क्षेत्र के अंदर प्रति व्यक्ति आय कितनी है। और तीसरी हो जाती है कि जीवन प्रत्याशा, यानी कि वहां पर जीवन प्रत्याशा का मतलब किससे जुड़ा हुआ है, चिकित्सा से जुड़ा हुआ है। यानी कि किसी भी क्षेत्र के अंदर मानव के विकास के लिए तीन चीजें सबसे ज्यादा उत्तरदायी होती है, शिक्षा है, वहां पर पैसे हैं और वहां पर चिकित्सा की सुविधा। अगर इन तीनों को अच्छे से देखना चाहें तो किसी भी क्षेत्र की साक्षरता, वहां की पर कैपिटा इनकम और वहां पर आपके लाइफ एक्सपेक्टेंसी या फिर जीवन प्रत्याशा जो है, यह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तीन चीजें होती है जिनको मानव विकास सूचकांक के अंदर जारी किया जाता है। भारत के अंदर प्रतिवर्ष मानव विकास सूचकांक जारी किया जाता है और नवीनतम जो मानव विकास सूचकांक है उसके अंदर राजस्थान की जो रैंक है वो कौन सी है, सत्रहवीं ही रैंक है, सेवनटीन्थ स्थान के ऊपर राजस्थान आता है। किसके हिसाब से, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के हिसाब से। ये बेरोजगारी का आंकड़ा एक आता है क्योंकि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या जुड़ी हुई है, प्रति व्यक्ति आय, ये बेरोजगारी से डायरेक्ट रूप से जुड़ी हुई है। दूसरा आता है आपके CMIE की द्वारा निकाली गई आपके बेरोजगारी और रोजगार के ऊपर जो स्थिति रिपोर्ट है उसके आधार पर हाल ही में जुलाई 2022 के अंदर ये रिपोर्ट जारी की गई थी और CMIE के इस रिपोर्ट के अनुसार पूरे के पूरे भारत के अंदर बेरोजगारी कितनी है उसके लिए जो है वो बेरोजगारी दर जो है वो बताई गई है। भारत के अंदर पहले नंबर पर हरियाणा आता है, हरियाणा के अंदर 30.6% जो है वो बेरोजगारी दर है। वही दूसरे नंबर पर कौन आता है, राजस्थान आता है और यहाँ पर बेरोजगारी की दर कितनी है, 29.8% यहाँ पर बेरोजगारी की दर है। यानी कि अगर ऑल ओवर अगर अपन बात करना चाहें तो भारत के अंदर सबसे ज्यादा जो है वह बेरोजगार कहाँ पर मिलते हैं, हरियाणा के अंदर मिलते हैं और दूसरे नंबर पर कहाँ पर मिलते हैं, आपके राजस्थान के अंदर मिलते हैं। इसलिए आपको यहाँ से एक चीज ये ध्यान रखनी है कि हाल ही में CMIE के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के आधार पर बेरोजगारी दर राजस्थान के अंदर कितनी है, 29.8% है और कौन से नंबर पर है, दूसरे नंबर पर है, पहले नंबर पर कौन है, हरियाणा है। तो ये दो रिपोर्ट होती है जिनके माध्यम से बेरोजगारी जो है उसका आकलन किया जाता है। अब उसके बाद में आती है मूल्य। मूल्य का मतलब क्या है? देखो इन मूल्यों के अंदर दो प्रकार के मूल्य शामिल होते हैं, आपने नाम भी सुना होगा डब्ल्यूपीआई और सीपीआई। एक होती है वॉल प्राइस इंडेक्स, एक होती है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। डब्ल्यूपीआई और सीपीआई जो है इसके माध्यम से मार्केट से पता लगाया जा सकता है कि वाकई में बेरोजगारी है कि नहीं है। भाई बेरोजगारी कब हो सकती है? जब लोगों के पास में पैसे ज़्यादा रहते हैं तब बेरोजगारी होती है, या फिर पैसे कम होते हैं तब बेरोजगारी ज़्यादा होती है। सीधी सी बात है कि लोगों के पास में यदि पैसे नहीं होंगे तो उस कंडीशन के अंदर बेरोजगारी कहलाती है। अब पैसे अगर किसी के पास में नहीं है तो वो बाजार से कोई भी सामान खरीदने के लिए भी नहीं जाएगा। बाजार से अगर सामान नहीं खरीदेगा तो किसी सामान के ऊपर या किसी वस्तु के ऊपर जो डिमांड है, जो मांग है, वो क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। जब मांग अगर कम हो जाती है तो ऐसी कंडीशन के अंदर उसकी कीमतें क्या हो जाती है? कम हो जाती है। भाई किसी बाइक को अगर चार लोग पसंद कर रहे हैं, उसको अगर खरीदने जाएंगे तो चारों अलग अलग सोच लगाएंगे कि भाई कोई बोलेगा मैं सौ दूंगा, कोई बोलेगा मैं दो सौ दूंगा, कोई बोलेगा मैं तीन सौ दूंगा, तो उसके भाव क्या हो गए? बढ़ गए, क्योंकि मांग क्या है? बढ़ रही है। लेकिन उसके विपरीत अगर अपन देखते हैं, चारों के पास में अगर रोजगार नहीं है, पैसे नहीं है, तो चारों के चारों ये बोलेंगे कि मुझे भी नहीं खरीदना है, मुझे भी नहीं खरीदना। तो ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगी? मांग कम हो जाएगी। मांग कम हो जाएगी तो उसकी कीमतें क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। और उन कीमतों के आधार पर एक इंडेक्स जारी किया जाता है जिसको बोला जाता है डब्ल्यूपीआई या फिर सीपीआई। डब्ल्यूपीआई होता है वॉल प्राइस इंडेक्स, या फिर इसको बोला जाता है विशेष रूप से इसको बोला जाता है थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यूपीआई। यानी कि किसी चीज को आप थोक के भाव में लेकर आ रहे हो, यानी कि आपने देखा होगा कि कोई बहुत बड़ी दुकानें होती है, वहां से जो माल मिलता है वो बेसिकली छोटी दुकान से जो आप शक्कर, मान लो कि बड़ी दुकान से अगर आप शक्कर की बोरी लेके आ रहे हो, वहां पर आपकी शक्कर एक किलो के चालीस रुपए लग रहे हैं, और छोटी दुकान से अगर लाओगे तो वो बीच में से जो भी कमीशन है वो काट के एक किलो के पैंतालीस रुपए लेगा। तो ये बीच में दो प्रकार के आपको रेट मिल रही है। जो आप बड़े स्तर पर लेके आ रहे हो वो पूरा का पूरा मूल्य कहलाता है वॉल प्राइस, यानी कि थोक मूल्य कहलाता है, और उसके आधार पर जो इंडेक्स निकलता है उसको बोला जाता है थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यूपीआई वॉल प्राइस इंडेक्स। और जो इन छोटी छोटी दुकानों के हिसाब से जो आपके मूल्य आते हैं उसके हिसाब से जब आपके निकाले जाने वाला इंडेक्स है उसको बोला जाता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, क्योंकि वहां से डायरेक्ट कंज्यूमर कनेक्ट होता है, उसको बोला जाता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, या फिर विशेष रूप से वो जो मूल्य है उसको बोला जाता है आपके खुदरा मूल्य। तो दो प्रकार के मूल्य हो गए, यहाँ वाले मूल्य ज्यादा है, यहाँ वाले मूल्य कम है। तो सीधी सी बात है कि डब्ल्यूपीआई ज्यादा होगा कि सीपीआई ज्यादा होगा? सीपीआई ज्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पर डिमांड क्या है? ज्यादा है, यहाँ पर मूल्य ज्यादा है। अब बेरोजगारी बढ़ेगी तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? बेरोजगारी अगर बढ़ रही है, लोगों के पास में पैसे कम है, यानी कि इंडेक्स का मान नीचे आएगा। अगर बेरोजगारी कम हो रही है यानी कि लोगों के पास पैसे बढ़ रहे हैं, यानी कि डिमांड बढ़ेगी। अगर डिमांड बढ़ेगी तो फिर रेट क्या हो जाएगी? ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। फिर डब्ल्यूपीआई हो चाहे सीपीआई हो, दोनों के दोनों बढ़ेंगे। तो यहाँ से एक चीज निकल के आती है बेसिकली, आपको थोड़ा सा इसमें इतना ज्यादा डीप में नहीं जाना है। छोटी सी बात यह है, मेरे कहने का मतलब कि सीपीआई और डब्ल्यूपीआई के माध्यम से भी बेरोजगारी आंकी जा सकती है। डब्ल्यूपीआई कैसे निकाला जाता है उसका जो है वह वित्त वर्ष क्या है, और सीपीआई जो है वो कैसे निकाली जा सकती है उसका वित्त वर्ष क्या है, यह आपको सामान्य जानकारी होनी चाहिए जो बेरोजगारी से जुड़ी हुई होती है। ये अपने चैप्टर का लास्ट हिस्सा है। देखिए।
विशेष रूप से अपन बात करते हैं मूल्य की, तो मूल्य के अंदर दो चीजें आती है। एक होती है होल सेल यानी कि बड़े स्तर के ऊपर जिसको अपन थोक मूल्य बोलते हैं, और एक होता है छोटे स्तर पर जिसको अपन बोलते हैं खुदरा मूल्य। इन दोनों के हिसाब से जो है वो इन्फ्लेशन या फिर मुद्रा स्फीति यानी कि पैसे के अंदर कितना उतार चढ़ाव आ रहा है वो नापा जाता है। सीधी सी बात तो ये आती है। एक होता है डब्ल्यूपीआई जो इस वॉल प्राइस के हिसाब से होता है, जिसको बोला जाता है वॉल प्राइस इंडेक्स या फिर थोक मूल्य सूचकांक। और एक होता है इस खुदरा मूल्य के हिसाब से जिसको बोला जाता है सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स या फिर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। इन दोनों का आकलन जो है वह किसके द्वारा कब क्या किया जाता है वो आपके सामने एक सामान्य जानकारी दी हुई है कि सबसे पहले बात करते हैं अपन डब्ल्यूपीआई की। डब्ल्यूपीआई जो है वॉल प्राइस इंडेक्स, इसको आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपके जयपुर में स्थित है, जयपुर में। तो राजस्थान सरकार के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में जयपुर के अंदर आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय जो है वह आपके स्थापित किया जाता है। इसके द्वारा वॉल प्राइस इंडेक्स डब्ल्यूपीआई जो है ये नियमित रूप से जारी किया जाता है सप्ताह के हिसाब से, ये इंपॉर्टेंट है। डब्ल्यूपीआई जो है वह हर सप्ताह जारी होता है, हर सप्ताह के आधार पर जो है वो जारी होता है। कौन सा? आपके थोक व खुदरा भावों के आधार पर राज्य के चयनित केंद्रों से जो है वो इसको संग्रहित किया जाता है, इसको इकट्ठा किया जाता है। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले आता है आपके थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यूपीआई जिसको बोला जाता है वॉल प्राइस इंडेक्स। यानी कि जो आंकड़े ना, देखो यहाँ पर सामान्य जानकारी क्या है कि उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर जयपुर में स्थापित होती है आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय। इसके द्वारा आंकड़े इकट्ठे कर करके दिए जाते हैं आगे। अब किसको किसको क्या क्या दिया जाता है वो आपको यहां से पता चलेगा कि इसको जारी कौन करता है, उसके लिए वो आंकड़े उसको दे देते हैं। जैसे कि राजस्थान के अंदर डब्ल्यूपीआई जो है इसका आधार वर्ष है उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार। अब थोड़ी सी इसमें वापस इकोनॉमिक्स आती है। एक होता है आधार वर्ष, एक होता है चालू वर्ष, दो वर्ष आते हैं। आधार वर्ष का मतलब तो ऐसे वर्ष को सरकार आधार वर्ष घोषित करती है जिसमें वस्तुओं के मूल्य के अंदर उतार चढ़ाव सबसे कम रहा हो, ताकि सरकार ऐसा मान ले कि हाँ वो वाला ऐसा वर्ष था जिसके अंदर उतार चढ़ाव सबसे कम था और वो वाला वर्ष की जो कीमतें हैं वो वाकई में अच्छी कीमतें मानी जा सकती है। जबकि चालू वर्ष वह वाला वर्ष होता है जिस वर्ष के लिए आप काउंट कर रहे हो। जैसे कि अभी वर्तमान में अगर अपन बात करें कि राजस्थान के अंदर डब्ल्यूपीआई के लिए आधार वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार, यानी कि जब डब्ल्यूपीआई जारी किया जाएगा या फिर काउंट किया जाएगा जब वॉल प्राइस इंडेक्स, उस टाइम दो प्रकार की कीमतें काम में लेंगे। एक कीमत तो आएगी जो उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार के हिसाब से है, जो कि आधार वाली कीमतें हैं, यानी कि जो सबसे ज्यादा स्टेबल वाली है, और एक कीमतें लेंगे वर्तमान के हिसाब से। वर्तमान मतलब दो हज़ार बाईस तेईस वित्त वर्ष चल रहा है अभी, तो ये वाला दो हज़ार बाईस तेईस तो है चालू वर्ष, और आधार वर्ष या फिर स्थिर वर्ष जो है वो कौन सा है, उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार है डब्ल्यूपीआई के लिए। तो पहला क्वेश्चन आपके लिए यही बनेगा कि डब्ल्यूपीआई का वर्तमान में आधार वर्ष क्या है, उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार है। दूसरी चीज कि डब्ल्यूपीआई जो है इसको किस प्रकार से ज्ञात किया जाता है, तो डब्ल्यूपीआई जो है ये मासिक आधार के ऊपर जो है वह ज्ञात किया जाता है, और इसमें कितनी वस्तुएं शामिल है तो वन फाइव फोर, एक सौ चौपन वस्तुएं जो है वह आपके डब्ल्यूपीआई के अंदर शामिल आती है। दूसरा आपके आता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक।
जिसको अपन बोलते हैं सीपीआई, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इसको बोला जाता है। और यह बेसिकली श्रमिकों के ऊपर ज्ञात किया जाता है। ध्यान रखना है, ये वाला जो है वह आपके मासिक आधार के ऊपर बड़ी बड़ी जो आपके दुकानें हैं या फिर बड़े जो उद्योग धंधे हैं वहां से जो एक प्रकार से जो आपके थोक मूल्य हैं उसके आधार पर निकाला जाता है, जबकि जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है ये श्रमिकों के आधार पर निकाले जाते हैं। इसमें चार प्रकार के जो है वो सूचकांक प्रति माह तैयार किए जाते हैं। हर महीने जो है वो चार सूचकांक तैयार होते हैं जो आपके सामने इस प्रकार से दिए हुए हैं। सबसे पहला जो आता है वह आता है औद्योगिक जो श्रमिक है, यानी कि औद्योगिक क्षेत्र के अंदर काम करने वाले जो श्रमिक है उनके लिए निकाला जाता है सबसे पहला इंडेक्स, जिसको बोला जाता है सीपीआई फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर्स, यानी कि consumer price index for industrial worker जो औद्योगिक क्षेत्र में काम कर रहे हैं। इसका आधार वर्ष क्या है? इसका आधार वर्ष है 2001। 2001 के अंदर यह जयपुर, अजमेर, भीलवाड़ा तीन के अंदर ये जो आते हैं इनके ऊपर जो है वो इसको काउंट किया जाता था। लेकिन आपको इसमें ध्यान देना है कि चूंकि इसको जारी कौन करता है, तो इसको शिमला के अंदर स्थित एक संस्था आती है जिसको बोला जाता है श्रम ब्यूरो। इस श्रम ब्यूरो शिमला के द्वारा आपके सीपीआई फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर जारी किया जाता है। इस आधार वर्ष को बदल दिया गया था हाल ही की आर्थिक समीक्षा 2020-21 में, और इसको आधार वर्ष को बदलकर क्या कर दिया गया है 2016, यानी कि वर्तमान में सीपीआई फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर का आधार वर्ष क्या है 2016 है। और यहां से इस अजमेर को उड़ाकर इसकी जगह पर अलवर को लेकर आ गए, यानी कि अजमेर के स्थान पर जो है वो किसको बना दिया केंद्र, अलवर को। यानी कि वर्तमान में जो आपके सीपीआई है, और एक लास्ट बात आती है इसमें जनवरी से दिसंबर हेतु लिया जाता है, यानी कि सीपीआई जो इंडस्ट्रियल वर्कर है, जो आपके औद्योगिक श्रमिक है, उनके लिए सीपीआई फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर निकाला जाता है, पहली बात। दूसरी बात आती है, इसके लिए जो आधार वर्ष है वो 2001 को बदलकर 2016 कर दिया, और जो केंद्र जहां जहां से इसके आंकड़े उठाए जाएंगे उसके लिए पहले आपके आपके अजमेर, भीलवाड़ा और आपके जयपुर हुआ करता था, अब आपके जयपुर, अलवर और भीलवाड़ा जो है इनको शामिल कर दिया, अजमेर को चेंज कर दिया। और एक साल के हिसाब से सीपीआई होता है हमेशा, तो जनवरी से लेकर दिसंबर तक के आंकड़े जो है वो इसमें लिए जाते हैं। अगला आता है ग्रामीण श्रमिक। नेक्स्ट आता है आपके ग्रामीण श्रमिक। ग्रामीण श्रमिकों के लिए जो है वो निकाला जाता है, इसको बोला जाता है CPI for rural labour, RL इसको बोला जाता है रूरल लेबर, यानी कि consumer price index for rural labour, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र के जो श्रमिक है उनके लिए जो आपका कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स निकाला जाता है वो गांव के आंकड़े लेकर निकाला जाता है। चाहे सीपीआई इंडस्ट्रियल वर्कर हो, चाहे सीपीआई रूरल लेबर हो, इन दोनों को ही जारी कौन करता है, तो श्रम ब्यूरो शिमला के द्वारा इसको जारी किया जाता है। ये भी एक वर्ष के हिसाब से होता है, तो यह भी आपके क्या आता है, जनवरी से लेकर दिसंबर के लिए यह आपके जारी किया जाता है। आंकड़े मासिक होते हैं, हर महीने के हिसाब से इसको जारी करते हैं, लेकिन लेते कहाँ से, जनवरी से शुरू करते हैं और दिसंबर तक इसको लेते हैं। ये एक इसका वित्त वर्ष माना जाता है सीपीआई इंडस्ट्रियल वर्कर और सीपीआई रूरल लेबर का। तीसरा जो आता है वह आता है आपका सीपीआई फॉर आपके रूरल और अर्बन, यानी कि ग्रामीण और शहरी दोनों के दोनों, रूरल एंड अर्बन जो है दोनों के दोनों इसमें शामिल कर दिया जाता है।
यानी कि ग्रामीण क्षेत्र भी इसमें आ जाता है और आपके अर्बन क्षेत्र जो है वह भी इसमें आ जाता है, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र के श्रमिक और शहरी क्षेत्र के श्रमिक दोनों के दोनों। लेकिन इसमें खास बात क्या है, देखिए ग्रामीण और शहरी का मतलब क्या है कि ऐसे लोग जो कि है तो कहाँ के, गांव के, लेकिन काम कहाँ पर करते हैं, शहर के अंदर जाकर करते हैं, उनको बोला जाता है, इसको कंबाइंड के नाम से भी जाना जाता है, सीपीआई फॉर कंबाइंड, यानी कि consumer price index for combined या फिर consumer price index for rural and urban, दोनों नाम से जाना जाता है। गांव वाले लोग शहर में जाके काम करते हैं, उसके आधार पर जो सूचकांक निकलता है उसको बोला जाता है ग्रामीण एवं शहरी। इसको भी जारी करने वाली संस्था कौन सी है, वही श्रम ब्यूरो शिमला है। तो अभी तक तीन सूचकांक सीपीआई में पड़े हैं, इंडस्ट्रियल वर्कर हुआ, या फिर एग्री आपके बात करें रूरल लेबर हुआ, या फिर आपके रूरल एंड अर्बन हुआ, इन तीनों को ही श्रम ब्यूरो शिमला जारी करता है। जनवरी से दिसंबर हेतु जो है वह इसके अंदर आंकड़े लिए जाते हैं और तीनों के तीनों जो है वह श्रम ब्यूरो के द्वारा जारी किया जाता है। लास्ट आता है आपका, वह आता है कृषि आधारित कृषि श्रमिक जो है उनके लिए जो है वह आपके आता है, और कृषि को लिए बोला जाता है CPI for CPI for agriculture labour, यानी कि एएल के रूप में ये जाना जाता है। जो भी आपके कृषि से संबंधित जुड़े हुए लोग होते हैं। उन्नीस सौ छियासी सत्यासी इसका क्या है, आधार वर्ष है। सबसे पुराना अगर कोई भी आधार वर्ष माना जाता है राजस्थान के अंदर तो वह माना जाता है सीपीआई फॉर एग्रीकल्चर लेबर, जो कि उन्नीस सौ छियासी सत्यासी का है, सबसे पुराना। इसको जारी करने वाली संस्था अलग है, ध्यान रखना। उन तीन के लिए श्रम ब्यूरो शिमला है, जबकि इसके लिए जारी करने वाली संस्था है एनएसओ, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस जो है, या फिर केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय जो कि नई दिल्ली में स्थापित है, उसके द्वारा इसको जारी किया जाता है। और कृषि वर्ष जो है वह जुलाई से लेकर जून लिया जाता है, यानी कि बाकी तीन के अंदर श्रम ब्यूरो शिमला आ रहा था और जनवरी से दिसंबर तक आंकड़े ले रहे थे, जबकि कृषि श्रमिकों के लिए उन्नीस सौ छियासी सत्यासी आधार वर्ष है, जारी करने वाली संस्था एनएसओ है नई दिल्ली, और इसके लिए जुलाई से जून वाला जो महीना है, जो आपके वित्त वर्ष है, वो वाला इसमें लिया जाता है। ये इसके बारे में आपके क्या आती है, सामान्य जानकारी आती है, ठीक है। तो ये आपके लिए एक टॉपिक था जो कि सिलेबस में लिखा हुआ था, बेरोजगारी। चूंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो बनने की ज़्यादा संभावना करंट बेस्ड क्वेश्चन की है, जो कि करंट की योजनाओं से, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं जैसे कि अभी हाल ही में राजस्थान सरकार के द्वारा जो है वो बेरोजगारी को मिटाने के लिए एक प्रकार से जो है वो योजना चलाई गई है, विद्या संबल योजना है, या फिर अगर अपन बात करें बेरोजगारी भत्ते वाली जो आपके आर्थिक संबल वाली जो योजना चल रही है वो वाली योजना हुई, या फिर बेरोजगारी से जुड़ी हुई कोई योजनाएं हैं ताज़ा ताज़ा, उनमें से क्वेश्चन बनने की ज़्यादा संभावना, पहली बात। और दूसरी बात अगर अपन बात करें तो इसके अंदर जो क्वेश्चन है वो हाल ही की जो रिपोर्टें हैं, मान लो आपके एग्जाम तक अगर कोई अच्छी नई रिपोर्ट आ जाती है बेरोजगारी से या फिर रोजगार से जुड़ी हुई, तो वो वाली रिपोर्ट आप अच्छे से देख के जाना। बाकी जो बेसिक चीज़ें हैं जो आपको यहाँ से पूछी जा सकती है उसके ऊपर अपन ने चर्चा की है। क्लास कैसी लगी है कमेंट में जरूर बताना है। धन्यवाद।